हलो फ्रेंड्स आज की वीडियो में हम जानेंगे गर्भवस्ता के कुछ शुरुवाती लक्षन जब हम मा बनने के लिए कोशिश करते हैं या फिर मा बनने के प्रयास में रहते हैं तो हम हर मेने ये देखते हैं कि हमें कुछ गर्भवस्ता के लक्षन नजर आ रहे है या नहीं तो आज हम आपको गर्भवस्ता के कुछ शुरुवती लक्षनों के बारे में पताएंगे लक्षन नमबर एक गंथ का आनो पीरेड आने से पहले एक अजिब तरह की गंथ आने लगती है जो कि असनी होती है गर्भवस्ता के दोराल सुंगने की शमता बढ़ जाती है और किसी भी चीज की गंथ सबसे जादा और सबसे पहले आने लगती है ऐसे में तेज गंध वाली चीजों से दूर रहे आपको गर्भवस्ता में बहुत अचिप तरकी गंध आने लगेगी जैसे दूद उबल नहीं रहा है फिर फिर भी दूद का सुगंध आएगा किसी मेटलिक चीज का सुगंध आएगा या फिर कभी कभी ऐसी चीजों का सुगंध आएगा जो कभी हमने सुगी भी नहीं अगर आपको सवरे उठे बरापर या दिन में कभी भी इस तरकी सुगंध आती है तो ये गर्भवस्ता का शुरुवाती लक्षन आप मान सकते है लक्षन नमबर दो स्पोर्टिंग होना आपकी पिरेट के दिन आने वाले है और आप फ्रेगनेंट होती है तो ऐसे इसमें आपको स्पोर्टिंग दिखने लगती है 70% महलाओ को ये स्पोर्टिंग दिखने लगती है कभी कभी हम इसे पिरेट भी समझ लेते है पर ये spotting कभी-कभी brown रंकी होती है या फिर pink color blood नजर आता है क्योंकि इस अवस्ता में अंडा गर्भाशे की दीवार पर शिपक जाता है जिसके कारण थोड़े सी blood spotting दिखने लगती ये आपके गर्भावस्ता का शुरुवाती लक्षन हो सकता है लक्षन नमबर 3 थकान महसुस होना प्रेगनेंसी के दौरान हॉर्मन के परिवरतन से शरीर तक जाता है कुछ महला है तो प्रेगनेंसी के शुरुवाती 3 मेंनों में काफी जाधा ठका महसुस करती है और बाद में भून के परिप्रक्वा हो जाने पर उनकी दिक्कते बढ़ जाती है इसलिए अगर आपको पिरेड आने से पहले थकान महसुस होती है अच्छानक थकान महसुस होती है तो इस समझ लिजे कि आप प्रेगनेंट है लक्षन नमबर चार डकार का आना अच्छानक डकाराना और पार पार डकाराना ये गर्भवास्ता के शुरुवाती लक्षन हो सकते हैं प्रेगनेंसी के चलते प्रोजेस्टेरन हॉर्मोज शरीर में काफी ज़्यादा मातरा में क्यास बना लेता है इसके कारण आपको लगातार डकार आती है अगर डकार जाता आती है तो थोड़ा सक गुनगुना पानी पीच शरीर में हॉर्मोज के चलते काफी बजला होते हैं जिसके कारण शरीर में अचानक गर्मी महसूस होती है सीर के निचले हिस्से में पसीना हमेशा से जादा महसूस होता है ये गर्भवस्ता का शुरुवाती लक्षन हो सकता है अचानक जोर की आवाद से या फिर किसी के जोर से बोलने से या कभी-कभी हमारे पसंदिदा सौंग सुनने से भी इरिटेशन होता है या फिर गाड़ी की हौन से बच्चों के चिलाने से अगर अचानक आपको इरिटेशन महसूस होता है तो ये गर्भवस्ता का लक्षन हो सकता है शरीर में होने वाले बदलाव के कारण शरीर इतना कन्फियस हो जाता है कि किसी से बात करने का मन नहीं होता अगर कोई बात करे तो उस चीज में ध्यान नहीं रहता है अगर आपको इस तरह से लक्षन दिखते है तो ये गर्भवस्ता की शुरुवाती लक्षन हो सकते है शरीर में लगातार हो रहे बदलाव से नीन का ना आना या अत्यदिक आना गर्भवस्ता की शुरुवाती लक्षनों में गिना जाता है अगर आपको हमेशे से सादा नीन आ रही है या फिर नीन एकदम कम हो गई है तो कॉंग्रेस आप प्रेगनेंट है लक्षन नमबर 9 दूद पीने का मन नहीं करने अचनक आपको दूद पीने का मन नहीं होगा अगर आप रेगुलर दूद पीती है तो भी दूद पीने से आपको जी मचलेगा उसकी खुश्बू से आपको मितली आएगी तो ये सब लक्षन हो सकते है अगर आपको दूद पीने का मन नहीं हो रहा है तो समझिए ये आपके गर्भवस्ता का शुरुवाती लक्षन है लक्षन नम्मर दस पेट का अचानक से बढ़ा हुआ महसुस होना पहले मेने में अक्सर पेट का आकार तो बढ़ता नजर नहीं आता है पर थोड़ा पेट मोटा होने का ऐसा जरूर होता है कपड़े अचानक टाइट महसुस होते है तो अगर ये 10 लक्षन आपको नजर आते हैं तो ये गर्भवस्ता का लक्षन हो सकता है फिर भी जिस दिन आपका पेट रहता है उस दिन आप पेगनेंसी टेस्ट जरूर कर ले तो दोस्तो आज की वीडियो में हमने जाने गर्भवस्ता के कुछ शुरुवाती लक्षन अगर आपको हमारी ये जानकारी पसंद आई है तो ऐसी जानकारी के लिए हमारे साथ बने रहे और अपना खयाल रखिए धन्यवात